दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले K F C Big Bash League की जो मैच है, Melbourne Stars versus Hobart Hurricanes के बीच की जो मैच है उसकी मैं आपको कुछ स्टार्ट्स भी दिखाने वाला हूँ। ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ, माई इलेवन सर्कल की भी तीन ड्रीम इलेवन माई इलेवन सर्कल की भी तीन विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले हम स्टैट्स को देख लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो यहाँ पे स्टेडियम का रिकॉर्ड की बात करते हैं। यहाँ पर अभी तक टोटल मैचेस हुए हैं तेरह। बैटिंग फर्स्ट ने वॉन किया है पाँच बार, वही बॉलिंग फर्स्ट ने वॉन किया है सात बार। तो थोड़ा थोड़ा ज़्यादा नहीं कहूँगा, दो ही मैचेस बॉलिंग फर्स्ट ने वॉन किया है, यानी चेस करना यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा आसान होता है। फर्स्ट इनिंग स्कोर की अगर बात करें, फर्स्ट इनिंग एवरेज की स्कोर की बात करें तो एक सौ अड़सठ रहता है। सेकंड इनिंग स्कोर की बात करें, एवरेज की बात करें तो एक सौ सत्तावन रहता है। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग स्कोर थोड़ा ज़्यादा रहता है। अगर बात करें हाईएस्ट टोटल यहाँ पर एक सौ चौरासी हुआ है और लोएस्ट टोटल भी यहाँ पर यो लोएस्ट टोटल भी यहाँ पर सेवेंटी फोर ही हुआ है। हाईएस्ट चेस जी हाँ दोस्तों, अभी तक सबसे ज़्यादा बढ़िया चेस हुआ है एक सौ बहत्तर का और लोएस्ट डिफेंड टोटल हुआ है एक सौ सत्ताईस का, मतलब एक सौ सत्ताईस रन डिफेंड किए थे। तो ये है स्कोरिंग पैटर्न इस स्टेडियम का। अब बात करते हैं मिड यहाँ पर किस तरह से बैटिंग ऑर्डर रहेगी। सबसे पहले बात करते हैं मेलबर्न स्टार्स के बैटिंग ऑर्डर की। तो टॉम if Roger और जो क्लार्क ये ओपनिंग के लिए आएंगे दोस्तों। सबसे पहले तो Joe Burns will take one down, Joe Burns one down की पोजीशन पर आते हैं। निक लार्किन और मार्कस स्टोइनिस मिडल ऑर्डर को संभालेंगे। एडम जंपा मेलबर्न स्टार्स के कप्तान भी है और वो स्पिन अटैक को भी संभालेंगे। उसके बाद जे क्लार्क है, विकेट कीपर है। नाथन कुल्टर नाइल और टेड बोल्ट इनके पेस अटैक को यानी फास्ट गेंदबाजी को संभालेंगे। वही नेथन कुल्टर नाइल ने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और उन्होंने सबसे ज़्यादा पॉइंट उनकी टीम की तरफ से हासिल किए थे। अब बात करते हैं हॉबर्ट हैरिकेन्स की जो है किस तरह से रहेगी बैटिंग ऑर्डर। बे बेन मैकडर्मॉट और मैथ्यू वेड ओपनिंग के लिए आएंगे। सी जेवेल्स वन डाउन की पोजीशन संभालेंगे। डार्सी शॉर्ट, शादाब खान ये मिडल ऑर्डर में आएंगे, जो पाकिस्तान के स्पिन गेंदबाज है वो शादाब खान और डार्सी शॉर्ट ऑस्ट्रेलिया के, ये मिडल ऑर्डर में आएंगे। Matthew Wade will be lead Hobart Hurricanes and captain he also good keeper, यानी मैथ्यू वेड कीपर भी है और साथ ही साथ कप्तानी भी संभालने वाले हैं इस टीम की। D'Arcy Short and Shadab Khan will take care the spin bowling. Shadab Khan और डार्सी शॉर्ट मिलके स्पिन अटैक को संभालेंगे।
तो, मतलब शॉट डार्सी शॉट भी अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं, स्पिनिंग अटैक अच्छा है उनका भी, तो ये एक फ़ायदा होता है दोस्तों। और बैटिंग तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। रिली मर्देथ और Nathan Ellis will lead pace attack, यानी फास्ट गेंदबाजी मेरेडिथ और नाथन ईल संभालेंगे इस टीम की। तो इस तरह से रहेगी बैटिंग ऑर्डर या फिर कहेंगे टीम का ऑर्डर। आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों के बीच हेड टू हेड की बात करें तो अभी तक इन दोनों के बीच कुल सत्रह मैचेस हुए हैं दोस्तों, और स्टार्स ने यहाँ पर ग्यारह में विन किया है और हैरिकेन्स ने यहाँ पर सिर्फ छः में वन किया है। तो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है यहाँ पर, पाँच मैचेस ज़्यादा जीते हैं स्टार्स ने। अब इन दोनों के लास्ट पाँच मैचेस का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। सबसे पहले स्टार्स हेरिकेन्स की अगर बात करें तो loss win win loss win, मतलब लास्ट पाँच मैचेस में इन्होंने तीन मैचेस में वॉन किया है और दो में लॉस हुआ है। वही अगर बात करें हैरिकेन्स की तो loss loss win win loss, यहाँ पे दो ही मैचेस जीतने में कामयाब रहे, तीन मैचेस में यहाँ पर लॉस रहा है। यहाँ पे भी आ, स्टार्स थोड़ा भारी पड़ते नज़र आ रही है। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो मस्ट पिक रहेंगे, मतलब आपको लेना ही लेना है, वो है नाथन कुल्टर नाइल, जिन्होंने लास्ट मैच में 130 पॉइंट दिए थे, और एडम जंपा जिन्होंने लास्ट मैच में छिहत्तर पॉइंट दिए थे। मस्ट पिक्स रहेंगे हैरिकेन्स की तरफ से डार्सी शॉट, क्योंकि बैटिंग तो अच्छी कर ही लेते हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी भी कर लेते हैं, और बेन मैकडर्मॉट को भी आपको मस्ट पिक मतलब लेना रहेगा। अब बात करते हैं की प्लेयर्स की, जो कि अपनी टीम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहले मेलबर्न स्टार्स की बात करते हैं तो मार्कस स्टोइनिस लास्ट पाँच मैचेस में अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो जीरो, बारह रन, तेरह रन, एक विकेट, पच्चीस रन, मतलब इतना खास भी नहीं रहा लेकिन इतना बुरा भी नहीं रहा। अगर बात करें जो क्लार्क भी एक की प्लेयर रहेंगे, देख सकते हैं पाँचों मैचेस में इन्होंने डबल फिगर किया है, हालांकि बड़ा सबसे बड़ा स्कोर पच्चीस है, उसके बाद तेईस है, चौदह है और ग्यारह है। तो चारों मैचेस में इन्होंने डबल फिगर तो किया है, स्टार्ट अच्छा लिया है, लेकिन उसके बाद वो उसको बड़ा स्कोर कन्वर्ट नहीं कर पाए। ट्रेंट बोल्ट भी की प्लेयर रहेंगे दोस्तों, दो बार दो दो विकेट्स लिए हैं और दो बार जीरो विकेट्स मिले इनको मिले हैं। वेबस्टर, जी हाँ दोस्तों, वेबस्टर भी एक की प्लेयर रहेंगे, इन्होंने लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे। एडम जंपा की बात करें तो ये भी की प्लेयर रहेंगे, काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हैं, दो विकेट एक बार और एक बार जीरो विकेट रहे। नाथन कुल्टर नाइल, जैसे कि मैंने बताया लास्ट मैच में सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए थे उन्होंने, तो तीन विकेट यहाँ पर उन्होंने लिए हैं। उसके बाद जीरो जीरो एक एक, मतलब पिछ, पिछली मैच में अगर देखा जाए तो सब बेस्ट परफॉर्मेंस इनका रहा है। अब बात करते हैं हॉबर्ट हेरिकेन्स की, जो की प्लेयर्स रहेंगे उनकी, तो जो पेरिस रहेंगे जिन्होंने कुछ उनका स्टैट्स नहीं है यहाँ पर, पॉइंट्स सीधे दिखाए ज़ीरो पॉइंट, क्योंकि अभी तक मैच ही नहीं खेला है, क्रेडिट इनके साथ है। अगर बात करें नैथन एल्स की तो ज़ीरो, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, यानी चार मैचेस में अच्छे खासे विकेट लिए है, एक ही मैच में ज़ीरो विकेट है। टिम डेविड की बात करें तो तीनों बार दो दो, आठ इतना ही रहा है और दो बार छत्तीस और इक्कीस रन वो बनाने में कामयाब रहे। मैथ्यू वेड सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दिख रहा है दोस्तों इनका, तो इनको लेना ज़रूरी है, इसीलिए की प्लेयर में है। 130 यानी 100 बनाई थी इन्होंने, उसके बाद छप्पन, उसके बाद छियासठ और फिर थोड़ा फेल हुए थे, पाँच और तीन ही रन बना पाए थे, लेकिन दो फिफ्टी और एक शतक है दोस्तों, जो कि काफ़ी शानदार है। रिली मैरडिथ की बात करें तो दो विकेट, ज़ीरो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, ज़ीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तो इनका परफॉर्मेंस थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, बेटर है, तो इसीलिए ज़्यादा मैचेस का परफॉर्मेंस बताया देख सकते हैं। दो दो विकेट तो तीन बार लिए हैं, एक बार तीन विकेट भी लिए, एक बार एक विकेट भी लिया है। डार्सी शॉट की बात करें तो इन्होंने एक मैच में उन्नीस रन तीन विकेट लिए हैं, फिर आठ रन, बारह रन, ज़ीरो रन, इनको गेंदबाजी नहीं दी गई थी, और सत्ताईस रन और तीन विकेट, यानी ऑलराउंड परफॉर्मेंस इनका रहा है। मैक बेन मैकडर्मट अगर बात करें तो ये भी काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहे हैं, बाईस रन, नाइन्टी वन रन, इकतीस रन, चार रन, सोलह रन, यानी डबल फिगर में काफ़ी ज़्यादा बिलिंग किया है इन्होंने अभी तक, एक ही बार सिंगल डिजिट में आउट हुए। तो यहाँ पर सबसे बढ़िया स्कोर 91 है, यानी 100 से चूक गए थे। यहाँ पे मैं आ, मतलब यहाँ पे नहीं बता पाया हूँ, लेकिन शादाब खान के मेरे पास स्टैट्स नहीं थे, तो ये भी एक मुझे लगता है कि प्लेयर साबित हो सकते, क्योंकि गेंदबाजी तो काफ़ी ज़बरदस्त है ही दोस्तों, साथ ही साथ बैट बल्लेबाजी भी काफ़ी बढ़िया कर लेते हैं। तो अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देखते हैं ड्रीम इलेवन की तीन टीम्स, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है और आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। ये मैच हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर क्लिक कर लेते हैं और तीन टीम ऑलरेडी मैं यहाँ पर बना के रख चुका हूँ। माई टीम पर जाके दिखा देता हूँ पहली टीम को एडिट करके। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, कीपर में मैंने दो प्लेयर को लिया है, बी मैक डिमॉट को भी लिया है और मैथ्यू वेड को भी ऑफकोर्स लेना ही है मुझे। यहाँ पे जो क्लार्क को इस बार मैं अभी फ़िलहाल इस टीम में नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते हैं तो एच कार्टराइट को भी इस टीम में लूँगा, टिम डेविड को भी इस टीम में लूँगा और एल लार्किन को भी इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। तो इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले। अगर आप चाहें तो यहाँ पर टी फ्रेश रोजर को भी ले सकते हैं, लेकिन अभी इस टीम में मैं जो बर्न्स को भी नहीं ले रहा हूँ और उनको भी नहीं ले रहा हूँ। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ऑफकोर्स मार्कस स्टोइनिस को लूँगा ज़रूर मैं, मैक्सवेल अवेलेबल नहीं है। डार्सी शॉर्ट और शादाब खान को भी ऑफकोर्स मैं इस टीम में भी शामिल कर रखूँगा और आगे की दोनों टीमों में भी लेने की पूरी कोशिश करूँगा।
चलते हैं गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में ट्रेंट बोल्ट को लेना ज़रूरी है, एडम जंपा को लेना ज़रूरी है और मर्देट को भी लेना ज़रूरी है। तो कुछ कुल मिला के इसी वजह से ये ऐसी टीम बनी है। हाँ, कुछ प्लेयर छूटे हैं जैसे वेबस्टार एक छूट गए हैं यहाँ पर, और इसके अलावा बर्न्स, जो बर्न्स एक यहाँ पर छूटे हैं और टी एफ रोजर्स भी एक यहाँ पर छूटे। तो अगर आप कुछ चेंज करना चाहें या टिम डेविड को ड्रॉप करना चाहे तो जो बर्न्स या फिर यहाँ पे आपके पास टी रोजर्स भी यहाँ पर आ सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं अभी इसी तरह से रखूँगा। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे हिटिंग पावर भी है टिम डेविड के पास, तो ये भी एक प्लस पॉइंट रहेगा, इसीलिए यहाँ पर मैं इनको लूँगा। डार्सी शॉर्ट को मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, शादाब खान को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। चलिए टीम रिव्यू करते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे मैथ्यू वेड को भी मैंने लिया, बी मैक डिमॉट को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। बल्लेबाजी की बात करें, एच कार्टराइट को ले रहा हूँ, एन लार्किन को ले रहा हूँ, टिम डेविड को भी ले रहा हूँ। बात करें ऑलराउंडर्स में स्टोइनिस भी रहेंगे, शादाब भी रहेंगे, डार्सी शॉर्ट भी रहेंगे। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ट्रेंट बोल्ट है मेरे पास, झंपा है और मेरदेट, तो काफ़ी ज़बरदस्त बॉलिंग अटैक भी मेरे पास है। तो कुल मिला के टीम काफ़ी अच्छी है। आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अ, सबसे पहले ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर लीजिएगा। मल्टीपल्स ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दो तीन, अ, एक दो तीन ग्रैंड लीग रहती है मेरे ख्याल से, 49 की, 33 की भी ग्रैंड लीग रहती है। तो तीनों को मल्टीपल्स लीगों को अगर यूज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं आप ज़रूर जीतने के चांसेस रहते हैं दोस्तों। अलग अलग ऑप्शन रहते हैं तो, और स्मॉल लीग के लिए उसके बाद यूज़ करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन सीधे मैंने डार्सी शॉर्ट और शादाब खान को लगा दिया है। दोनों, अ, डार्सी शॉर्ट अगर बात करें तो काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग है और उसके साथ साथ गेंदबाजी भी अच्छी कर लेते हैं। और शादाब के बारे में उल्टा कहूँगा मैं, गेंदबाजी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम दिखा देता हूँ। अब दूसरी टीम पर आते हैं तो यहाँ पर मैथ्यू वेड के साथ मैं जो क्लार्क को लूँगा। जी हाँ दोस्तों, जो क्लार्क को लूँगा। यहाँ पर बी मैक डुमोट को मुझे ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि हर टीम में दोस्तों हर एक जैसे प्लेयर हम नहीं रख सकते। तो हमारी एक टीम अगर पिट जाती है तो सभी टीमें पिट जाएंगी। तो इसीलिए यहाँ पर, अ, मैथ्यू वेड के साथ जो क्लार्क को मैं इस टीम लूँगा। यहाँ पे अब मैं, अ, एच कार्टराइट को ले रहा हूँ और टिम डेविड को भी ले रहा हूँ और टी फ्रेशर रॉजर को भी यहाँ पर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप टिम डेविड को ना लेना चाहें तो जो बर्न्स को ले लीजिएगा, क्योंकि जो बर्न्स भी अच्छे खासे बैट्समैन है और उनका, अ, हर बार ड्रॉप करना ठीक नहीं रहेगा। अगर सी जेवेल अगर खेलते तो वो भी आ सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल टिम डेविड के साथ ही जाना मैं सही समझूंगा, क्योंकि बैटिंग अच्छी करते हैं, हिटिंग पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पे दार्सी शॉट के साथ मैं जाऊँगा। शादाब खान को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है क्योंकि टीम बी वेबस्टर भी काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाज है, अच्छी खासी बैटिंग भी कर सकते हैं, तो इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों। तो यहाँ पर डार्सी शॉट के साथ वेबस्टर को मैं इस टीम में शामिल करूँगा। स्टोइनिस को भी मैं ड्रॉप करूँगा दोस्तों, फर्स्ट मैच में इनका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा था। गेंदबाजी की बात करते हैं तो एडम जंपा को लूँगा, ट्रेंट बोल्ट को मैंने यहाँ पे थोड़ा ड्रॉप किया है, नेथन कुल्टर लाइन कुल्टर नाइल को ले रहा हूँ, मेरदित को फिर से ले रहा हूँ और यहाँ पे एन इल्स को भी टीम में शामिल करूँगा। चार गेंदबाजों के साथ मैं इस टीम में जाना चाहता हूँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम नज़र आने वाली है दोस्तों। अगर आप यहाँ पे एन इल्स को या फिर किसी एक को ड्रॉप करते हैं मेरदित को, तो आप यहाँ पे शादाब खान के साथ जा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है चार गेंद चार गेंदबाज यहाँ पे चूज़ करना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ वेबस्टर को। जी हाँ दोस्तों, वेबस्टर को कैप्टन, तो वही मैं नेथन कोल्टर नाइल को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। चलिए फिर से एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर कर लेते हैं। सबसे पहले मैथ्यू वेड तो है मेरे पास और जो क्लार्क को भी मैंने इस टीम में ले लिया है। एच कार्टराइट को ले रहा हूँ, टी फ्रेश रोजर को ले रहा हूँ, टीम डेविड को ले रहा हूँ। ऑलराउंडर में बी वेबस्टर को ले रहा हूँ, डार्सी शॉट को भी यहाँ पर शामिल कर रहा हूँ। गेंदबाजी मेरे पास इस टीम में काफ़ी मजबूत रहने वाली है। नेथन कुल्टर नाइल रहेंगे, एडम जंपा रहेंगे, मैरदित रहेंगे और एन इल्स को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के कुछ थोड़ी हटके टीम नज़र आ रही है, लेकिन थोड़ी रिस्की भी है, तो आप इसको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर है। ग्रैंड लीग में अगर मल्टीपल टीम में यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, इस टीम को भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन स्मॉल लीग में बिल्कुल भी यूज़ ना करें तो फ़ायदेमंद साबित होगा आपको। आपको ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं, तो आप यहाँ पे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को यूज़ कीजिएगा। वेबस्टर को इस टीम में मैं एज ए कैप्टन यूज़ कर रहा हूँ और नेथन कुल्टर नाइल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी बना सकते हैं, हम सबको पता है नेथन कुल्टर नाइल भी ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग तो कर ही लेते हैं, साथ ही साथ बैटिंग भी अगर ज़रूरत पड़ी तो कर लेते हैं। और वेबस्टर को वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है अभी फ़िलहाल इसी तरह से रखना ज़्यादा बेटर रहेगा और अगर फिर भी आप चेंज करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। तो फिर से बता दूँ, इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कीपिंग में मैं सिर्फ बी मैक डिमॉट के साथ जा रहा हूँ। ऑलरेडी मैं मैथड को दो जगह पे ले चुका हूँ, जो क्लार्क को भी ले चुका हूँ, तो इसी वजह से यहाँ पर एक ही कीपर के साथ मैं जाने वाला हूँ ताकि मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन रह सके आगे। बैटिंग में जो बर्न्स को लूँगा, जेड क्राउली को लूँगा, आ एच कार्टराइट को भी इस टीम में शामिल करूँगा। अगर क्राउली को अगर मैं ड्रॉप करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास आ, वैसे तो कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मैंने टी फ्रेशर रॉजर को ले लिया है, एंड लार्किन को फर्स्ट मैच में ले लिया था, तो यहाँ पे जेड क्राउली को अभी रहने देते हैं। तो अब ऑलराउंडर्स की बात करें तो मार्कस स्टोइनिस को रखूँगा मैं, डार्सी शॉर्ट को भी रखूँगा, वेबस्टार को भी रखूँगा। यहाँ पे मेरे पास तीन ऑप्शन है बैटिंग में, लेकिन मैं एक चेंज आपको ज़रूर करके दिखा दूंगा। यहाँ पर गेंदबाजी पर चलते हैं तो एडम जंपा मेरे पास रहेंगे, नाथन कुल्टर-नाइल, मेरदिथ भी रहेंगे और यहाँ पे चौथे हैं एन इल्स को भी मैंने इस टीम में आ, मतलब लास्ट जो टीम मैंने बनाई थी उसी के गेंदबाजी को कंटिन्यू किया है। तो यहाँ पे मैं आपको एक ज़रूर चेंज बता सकता हूँ दोस्तों, तो ये रहेगा कि यहाँ पे आप एन इल्स को ड्रॉप करके शादाब खान को अपनी टीम में शामिल करते हैं तो मजबूती और भी आ जाएगी, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो चार ऑलराउंडर हमारे पास हो जाएंगे जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के बढ़िया टीम बन चुके हैं। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सके। तो यहाँ पे मैं इस टीम के कैप्टन बनाने जा रहा हूँ मार्कस स्टोइनिस को। हम सबको पता है किस तरह से करते हैं बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों, और बैक मैक डिमॉट को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। अगर आप किसी और को बनाना चाहें तो ज़रूर बना सकते हैं। शादाब खान को भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मेरे ख्याल से हमने फर्स्ट टीम में इनको ऑलरेडी वाइस कैप्टन बनाया। तो यहाँ पे मैं बी मैकडर्मॉट को अगर आप नहीं बनाना चाहें तो मैं आपको सलाह दूंगा एडम जंपा के साथ आप ज़रूर जा सकते हैं, क्योंकि गेंदबाजी इनकी भी काफ़ी बढ़िया रहती है। चलिए प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो बी मैकडर्मॉट को इस अकेले को मैं इस टीम में एज अ विकेट कीपर लेने वाला हूँ। जो बर्न्स, एच कार्टराइट, जेड क्राउली। बात करें ऑलराउंडर्स की तो मार्कस स्टोइनिस भी है, वेबस्टार भी है, शादाब खान भी है, डार्सी शॉर्ट भी है। तो कुल मिला के चार ऐसे ऑलराउंडर है दोस्तों जो कि बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर सकते हैं, यानी आपको डबल पॉइंट मिलने वाले इन सब की वजह से। गेंदबाजी की बात करें तो नाथन कुल्टर-नाइल है, एडम जंपा है और आर मेरदिथ को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से यहाँ पर दोनों का बैटिंग बैटिंग भी हमारे पास काफ़ी ज़्यादा है और दोनों का ऑलराउंडर भी काफ़ी अच्छे अच्छे हैं और गेंदबाजी भी संभालने वाले तीनों, तीन तीन से ज़्यादा तीन गेंदबाज है इधर तो इधर चार गेंदबाज है। तो कुल मिला के एक अच्छी टीम लग रही है। Of course hundred percent grand league के लिए यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है या नहीं करना है आप पर छोड़ता हूँ मैं। मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग आप मल्टीपल्स लगा सकते हैं इस टीम पे, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है ये टीम आपको, और आपको हो सकता है ये टीम ग्रैंड लीग भी जिता दे सक, क्योंकि काफ़ी बढ़िया टीम लग रही है, आप देख रहे होंगे तो काफ़ी बढ़िया टीम है। तो आप ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। तो चलिए दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और अब चलते हैं माई इलेवन सर्कल पर, जहाँ पे भी तीन टीमें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सिर्फ एक बात है दोस्तों, यहाँ पे इन दोनों टीमों का जो नाम है यहाँ पर थोड़ा अलग रखा गया है। ड्रीम इलेवन की तरफ पर तीन तीन ही नाम नहीं दिए, वर्ड्स के नाम नहीं दिए जाते, यहाँ पर थोड़ा लॉन्ग नाम दिए जाते हैं।
तो दोस्तों हम आ, आ चुके हैं यहाँ पर, देख सकते हैं, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। S T A R S stars versus Hobart, H O B A R T, इस तरह से नाम है यहाँ पर। इस पर हमें क्लिक कर लेना है। अभी यहाँ पर ऑफ़र चल रहा है, अगर आप कुछ पैसे ऐड करते हैं तो फिफ्टी परसेंट आपको यहाँ पर मिलने वाला है कैश। तो मैं इसकी ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा दोस्तों, वहाँ पे जाके अगर आप ज्वाइन करते तो ये कैश बोनस आपको मिलेगा। मगर अगर मतलब आप अगर हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे ऐड करते तो आपको वन फिफ्टी रुपीज़ मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं मैच पर और टीमों पर चलते हैं। नीचे जो क्रिएट टीम है वहीं पे टीमें दिखती है, यहाँ पर देख सकते हैं। कार रहता है पहली रैंक के लिए और दो लाख रुपए भी नगद रहती है। चलिए टीम पर चलते हैं। सबसे पहली टीम को दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे मैं कीपिंग में यहाँ पर थोड़ा हटके करने वाला हूँ। यहाँ पर जो क्लार्क, बी मैकडर्मॉट और मैथ्यू हेड तीनों को साथ में लेने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपके पास रिस्ट्रिक्शन काफ़ी कम रहते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप एक ही गेंदबाज भी ले सकते हैं और ज़्यादा भी गेंदबाज लेना चाहे तो ले सकते हैं। बैटिंग पर चलते हैं। वेबस्टार को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। उसके बाद जो बर्न्स लूँगा और टिम डेविड को लूँगा। अभी आ, मैं टी रॉजर्स को और लार्किन को इस टीम में नहीं लूँगा। अगली दो टीमों में मैं ज़रूर कुछ ना कुछ चेंजेस करता रहूँगा। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ऑफकोर्स कार्टराइट को ले रहा हूँ, शादाब को ले रहा हूँ, शादाब खान को, डार्सी शॉट और मार्कस स्टोइनिस, चारों अच्छे खासे ऑलराउंडर है। चारों को एक साथ मैं इस टीम में शामिल कर ले रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। गेंदबाजी की बात करें तो एक ही गेंदबाज के साथ जाऊंगा, नेथन कुल्टर नाइल, क्योंकि दोस्तों ये अच्छी खासी गेंदबाजी कर चुके हैं इस लास्ट मैच में और साथ ही साथ ये अच्छी गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते हैं, तो इनको इस टीम में शामिल कर रहा हूँ मैं। अगर आप यहाँ पे कुछ चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। अभी हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम के कैप्टन बना रहा हूँ मार्कस स्टोइनिस को और साथ ही साथ जो क्लार्क को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ताकि आपको डबल फ़ायदा हो सके। चलिए अभी आपको यहाँ पे सब्सटीट्यूट ऐड कर सकते हैं, चार सब्सटीट्यूट ऐड कर सकते हैं। यानी अगर अगर आपको याद नहीं रहता है और अगर प्लेइंग प्लेइंग इलेवन में अगर आपके कुछ प्लेयर ड्रॉप हो रहते हैं तो उनकी जगह पे अगर आपने सब्सटीट्यूट ऐड किए होते हैं तो उसमें से वो सब्सटीट्यूट आपके टीम में आ जाते हैं, तो आपको कोई नुकसान नहीं होता है। अभी इस टीम को सेव करते हैं और आपको पहली टीम का प्रीव्यू करते हुए दिखा देता हूँ। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो मेरे पास जो क्लार्क है, बी मैकडर्मॉट है, मैथ्यू वेड है। अगर बात करें बैटिंग, जो बर्न्स है मेरे पास, वेबस्टार को भी मैंने लिया, टिम डेविड को भी मैंने लिया। गेंदबाजी में माफ़ कीजिएगा, ऑलराउंडर में मेरे पास चार ऑलराउंडर है, शादाब खान, कार्टराइट रहेंगे, डार्सी शॉर्ट रहेंगे, मार्कस स्टोइनिस, चारों को मैंने इस टीम में ले लिया है। नाथन कुल्टरनाइल मेरे पास है, ये भी एक ऑलराउंडर ही आप समझ सकते हैं, लेकिन फास्ट गेंदबाज है दोस्तों, यहाँ पे गेंदबाजी में हमें मिल गए। तो यहाँ पे कुल मिला के अच्छी खासी टीम लग रही है। ऑफकोर्स मैं इस टीम को, इस टीम के साथ जाऊँगा as a captain Marcus Stoinis और जो क्लार्क को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। मार्कस स्टोइनिस अच्छी खासी गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी, हिटिंग पावर भी काफ़ी बढ़िया है, तो डबल पॉइंट हमें दे सकते हैं। तो वही जो क्लार्क भी हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं एज अ बैटिंग, तो ये पॉइंट देंगे ही, साथ ही साथ हमें स्टंपिंग, रन आउट या कैचिंग में भी जो कीपर है इसकी वजह से एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ पे दे सकते हैं। तो इसीलिए वाइस कैप्टन इनको बनाने जा रहा हूँ। अगर आप किसी और के साथ जाना चाहें तो ज़रूर जा सकते हैं। अभी फ़िलहाल इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दूसरी टीम में मैंने कीपिंग में जो क्लार्क और मैथ्यू वेड दोनों को लिया है। बी मैकडीमॉट को यहाँ पे मैंने ड्रॉप कर दिया है। बैटिंग पर चलते हैं तो बैटिंग में मैंने फिर से तीन बल्लेबाजों को लिया है। वेबस्टार को ऑफकोर्स लूँगा, रॉजर्स को इस बार ले लिया है, टिम डेविड को भी इस बार मैंने ले लिया है। तो तीन गे बल्लेबाज है मेरे पास। ऑलराउंडर में चलते हैं तो यहाँ पे मेरे पास फिर से चार ऑप्शन है। एच कार्टराइट को लिया है, शादाब खान, डार्सी शॉर्ट और मार्कस स्टोइनिस। चारों में से किसी को ड्रॉप करना हो तो आप कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी मुश्किल फैसला रहने वाला है किसे ड्रॉप करे और किसको ना करे। तो इसीलिए मैं फ़िलहाल इस इस टीम में भी चारों के साथ ज़रूर जाऊंगा। यहाँ पे गेंदबाजी पर चलते हैं तो दो गेंदबाजों को मैं इस टीम में यूज़ करने वाला हूँ, एडम झंपा और नाथन इल्स को इस टीम में लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे दो ऑप्शन रहेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है हमें, हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, इन, इनकी वजह से अच्छी खासी अर्निंग फिक्स कर सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों के साथ मैं इस टीम में जा रहा हूँ। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन एडम झंपा के साथ जाऊंगा, थोड़ा रिस्क लेना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी करते रहते हैं और वाइस कैप्टन के लिए मैं जाना चाहता हूँ वेबस्टार के साथ। ये भी काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर सकते हैं और अच्छी खासी बैटिंग भी कर सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों के साथ जाऊंगा। अगर आप चाहें तो शादाब खान और डार्सी शॉर्ट में से भी किसी को भी, मतलब इन दोनों को भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो ज़रूर बना सकते हैं। और आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है मैथ्यू वेड का भी, ये भी आप ट्राई कर सकते हैं। इनफैक्ट क्योंकि अभी मैं इनको ही बना के दिखा देता हूँ, इनको कैप्टन बना देता हूँ और झंपा को मैं यहाँ पर इस टीम का वाइस कैप्टन बना देता हूँ। तो चलिए इस टीम को भी सेव करते हैं और फिर से टीम प्रीव्यू करा देता हूँ सेकंड टीम का। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि जो क्लार्क और मैथ्यू वेड है मेरे पास। बैटिंग की बात करें तो वेबस्टार है, टिम डेविड है, रॉजर्स को लिया है। ऑलराउंडर्स में मेरे पास शादाब है, यहाँ पर कार्टराइट है, डार्सी शॉर्ट है, मार्कस स्टोइनिस है। अगर बात करें गेंदबाजी में नाथन हिल्स है, एडम जंपा को लिया है, तो, तो अच्छी खासी टीम है, इतना बुरी टीम नहीं है। लेकिन पिछली टीम को ज़रूर आपको कहूँगा कि स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के लिए यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इस टीम को मैं ज़रूर कहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना कीजिएगा।
फ़ायदेमंद साबित हो गया अगर आप ग्रैंड लीग में यूज़ करेंगे तो। तो इसीलिए इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए ट्राई करने की सजेशन मैं दूंगा। अगर बात करते हैं तीसरी और आखिरी टीम की, तो यहाँ पे मैं इसको भी एडिट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ मैथ्यू वेड के साथ जा रहा हूँ एज अ यहाँ पे विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूँगा ताकि मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन बन सके गेंदबाजी में। <coughs> माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे मैं सिर्फ दो ही बल्लेबाज लेना चाहता हूँ, वेबस्टर और टीम टी रॉजर्स को, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। ऑलराउंडर्स में चलते हैं तो यहाँ पे मैं यहाँ पे Shadab Khan, Darcy Short, Marcus Stoinis, इन दोनों को ही इन तीनों को ही लेना चाहूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। यहाँ पे जो सबसे हटके मेरी टीम की बात रहने वाली है, पांच गेंदबाजों के साथ जाने वाला हूँ। अभी तक एक या दो ही मैंने लिए थे। नैथन कुल्टर नाइल, ट्रेंट बोल्ट को अभी तक नहीं ले पाया था, एडम जंपा, नैथन हिल्स और यहाँ पे रिली मेरेडिथ के साथ मैं इस टीम में अभी फ़िलहाल जाऊँगा, क्योंकि दोनों इनको भी मैंने पिछली दोनों टीमों में नहीं लिया था। अगर आप चाहे तो यहाँ पर नैथन हिल्स को ऑलरेडी हम ट्राई कर चुके हैं, तो इनको अगर आप ड्रॉप करना चाहें तो एक बैट्समैन यहाँ पे ज़रूर बढ़ा सकते हैं। आपको बना के दिखाता हूँ, नैथन हिल्स की जगह पे आप लार्किन को भी यहाँ पर शामिल कर सकते हैं, जिससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। जो बर्न्स है आपके पास, टिम डेविड है, क्राउली है, तो आप ऐसा भी करना चाहे तो कर सकते हैं। लेकिन अगर नैथन हिल के साथ जाते हैं तो गेंदबाजी काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो सकती है और यहाँ पे अगर गेंदबाज अच्छा कर जाते तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर अच्छे खासे अर्निंग फिक्स करके दे सकते हैं। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और कैप्टन और वाइस कैप्टन डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन डार्सी शॉर्ट को बना रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, और नैथन कुल्टर नाइल को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर से इस टीम को सेव कर लेते हैं और फिर से इस टीम को प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैथ्यू वेड को सिर्फ मैं लूँगा, उसके बाद वेबस्टर है मेरे पास और रॉजर्स को लूँगा। बल्ले ऑलराउंडर में शादाब है मेरे पास, डार्सी शॉर्ट है, मार्कस स्टोइनिस है। गेंदबाजी में मेरे पास सबसे ज़्यादा ऑप्शन रहने वाले Nathan Coulter Nile, Riley Meredith, Nathan Hills, Adam Zampa, Trent Boult. तो ये काफ़ी अलग और हटके टीम बनी है दोस्तों, और काफ़ी चांसेस है इस टीम के ग्रैंड लीग जीतने के, क्योंकि ऐसे ही टीमें ग्रैंड लीग जीतती है और आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। तो अगर आप चाहें तो इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा और स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा रिस्की टीम है। तो इसीलिए सलाह दूंगा कि सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है। और यहाँ पे अगर आप कुछ चेंजेस भी करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम है दोस्तों। फिर से बता दूं, मैथ्यू वेड है, वेबस्टर है, टॉम रॉजर्स है और Shadab Khan, Darcy Short, Marcus Stoinis और गेंदबाजी में Coulter Nile, Meredith, Nathan Hills, Adam Zampa और ट्रेंट बोल्ट। तो सभी के सभी जो गेंदबाज है अच्छी खासी विकेटें लेने वाले सभी को ले लिया है। डार्सी शॉर्ट को इस टीम का कैप्टन और कुल्टर नाइल को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। डार्सी शॉर्ट अच्छे खासे बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी अच्छी कर लेते हैं, तो नैथन कुल्टर नाइल अच्छी गेंदबाजी के साथ अच्छी बैटिंग भी कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्क रिस्की हो सकता है। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए और चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया है और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं या फिर कुछ और अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद और गुड बाय।